सो हेलो एवरीवन, ये वीडियो रहने वाला है जो एसएससी का एग्ज़ाम होगा आपका, यानी जो खासकर जो सीजीएल का एग्ज़ाम है और भी जो उससे पहले या फिर उससे बाद में जो एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो अब वेंडर चेंज हो रहा है, तो इसकी वजह से क्या इंपैक्ट पड़ेगा और हमें अपनी जीके की प्रिपरेशन को अब किस तरह से करना चाहिए, क्या चेंजेस करने चाहिए, तो वो इस वीडियो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो पिछले साल एसएससी ने ये रिलीज़ किया था और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी हैं वीडियो के लास्ट में जो लास्ट में ही आपको पता चलेंगी। तो आ, ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया था एसएससी ने। देखिए एसएससी के मेन दो काम होते हैं, एक तो क्वेश्चन बैंक क्रिएट करना कि कौन कौन से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, और दूसरा software for handling the question, जो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होता है वो एक तरह से जो सॉफ्टवेयर होता है वो, और दूसरा जो क्वेश्चंस आप सॉल्व करते हैं। तो भैया हमें सॉफ्टवेयर से तो कोई उतना लेना देना है नहीं। हाँ, सॉफ्टवेयर स्मूथ वर्क करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, क्योंकि सीजीएल मेंस के टाइम पे भी ऐसा हुआ था कि भाई काफ़ी लोग नहीं दे पाए थे अपना एग्ज़ाम ढंग से, किसी का किसी को पाँच मिनट किसी को दस मिनट कम मिले थे, तो उसका बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ता है, ठीक है। लेकिन मैं अब समझ गया हूँ कि आपका जो मेन क्वेरी है वो रिगार्डिंग क्वेश्चंस है कि किस तरह से जो क्वेश्चन बैंक क्रिएट होगी, जिस किस तरह के जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो किस तरह से इम्पैक्ट करेगा हमारे एग्जाम प्रिपरेशन को। तो देखिए अभी तक अगर मैं बात करूं तो हाँ, बात यह है कि एसएससी ने ये बोला था कि हम भाई क्वेश्चन बैंक, अभी क्या है, अभी क्वेश्चन बैंक और सॉफ्टवेयर दोनों एक ही एजेंसी के पास थे, एंड that was TCS, जिसने अभी एसएससी जीडी जो एग्जाम चल रहे हैं करंटली वो भी टीसीएस ही करवा रहा है, क्वेश्चन बैंक सॉफ्टवेयर सब। बट अभी एसएससी ने बोला था पिछले साल ही, एंड that was कि क्वेश्चन बैंक के लिए हम अलग रखेंगे, सॉफ्टवेयर के लिए अलग रखेंगे। तब से अभी तक कुछ इस तरह का मेजर डेवलपमेंट नहीं हुआ है जो मैं एसएससी के वेबसाइट से पता चला हो कि हाँ अब उनको उन्होंने वेंडर डिसाइड कर लिए हैं। तो ये दोनों अलग अलग अब एजेंसीज करवाएंगी। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा सिनेरियो समझ लेते हैं किस तरह से सिनेरियो है। तो सिनेरियो कुछ इस तरह से है, हम दो पार्ट में इसको डिवाइड कर सकते हैं कि भाई जैसे ये क्वेश्चन बैंक वाला एक कैटेगरी हो गया और दूसरा हो गया हमारा एक सॉफ्टवेयर वाला, ठीक है, क्योंकि दोनों अलग अलग करवाएंगे, ठीक है। अब क्योंकि दोनों काम अभी टीसीएस ही कर रहा है, ठीक है, दोनों काम अभी टीसीएस ही कर रहा है, तो हो सकता है, हो सकता है एंड that is कि देखो ये हो सकता है कि क्वेश्चन बैंक टीसीएस को मिल जाए, ठीक है। हमें मेन मतलब इससे है ना क्वेश्चन बैंक के सॉफ्टवेयर से तो हमें कोई लेना देना नहीं है कि भाई कौन करवाएगा, बस एक भाई स्मूथली वर्क करना चाहिए। और हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं कि भाई किस तरह से हमने अपनी प्रिपरेशन को चेंज करना पड़ेगा। और ये जो आप लोगों का खौफ बैठा हुआ है, क्योंकि आज जो मैंने बैच की क्लास ले रहा था SSC GK 2.0 की सुबह, तो ये डाउट आ रहे थे आप लोगों के कि सर इस पर वीडियो बनाइए, हमें बहुत डर लग रहा है कि किस तरह से कहीं जो हम प्रिपरेशन कर रहे हैं जिस तरह से, तो वो कहीं गलत तरीके से तो नहीं कर रहे हैं, फिर गलत रास्ते में तो नहीं चल रहे हैं, तो उसको थोड़ा एनालाइज कर लेते हैं। इसलिए मैं सिनेरियो आपको बता रहा हूँ कि क्या चांसेस हो सकते हैं। जैसे क्वेश्चन बैंक है, ये या तो टीसीएस के पास पहुंच जाएगा या फिर कोई नया आएगा, ठीक है। कितने चांसेस हैं? फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस। अगर टीसीएस ही रहेगा तो जैसे अभी तक क्वेश्चंस आते रहे, रहे क्वेश्चंस आ रहे थे वैसे अभी भी आगे भी आएंगे, यानी कि कोई टेंशन वाली बात नहीं है ना।
दूसरा सिनेरियो है कि भाई कोई नया वेंडर आ जाएगा। अब नया वेंडर आ जाएगा, इसके 50 परसेंट चांसेस हैं। इसको भी मैं 25 25 में बाइफरकेट करूंगा। बस मैं आपका जो मन का वहम है ना उसको दूर करने के लिए बस ये सारी चीज़ें कर रहा हूँ। तो 25-25 चांसेस हैं कि ये चांस ये है कि 25-25 सब मैंने किस बेसिस पे डिवाइड कर दिया कि जो नया वेंडर आएगा वो टीसीएस की तरह ही क्वेश्चन पूछेगा। बहुत बहुत माइन्यूट से हो सकता है चेंजेस, कुछ ना कुछ तो चेंजेस होंगे ही ऑब्वियसली कि बहुत माइन्यूट से चेंजेस, जैसे कि मान लो अभी तक स्टैटिक जीके में छः क्वेश्चन आते थे तो चार क्वेश्चन आने लगे हैं, तो उससे कोई ज़्यादा बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा नहीं, ठीक है। और लेवल भी ऑलमोस्ट घुमा फिरा के सेम ही है। ये पच्चीस हम चांसेस मान लेते हैं कि चीज़ें चेंज होंगी। क्या चेंज हो सकता है मैक्सिमम एट मैक्स क्या चेंज हो सकता है? दो चीज़ें। क्वेश्चन पूछने का एक तरह से जो हम बोल सकते हैं रेशियो है। रेशियो से मेरा मतलब है कि अगर अभी स्टैटिक जीके से मान लो कि सात से आठ क्वेश्चन आ रहे थे, ठीक है, मान लेते हैं सात से आठ क्वेश्चन आ रहे हैं पच्चीस में से, ठीक है, तो अभी हो सकता है कि दो से तीन क्वेश्चन हो जाए, या तो ये हो सकता है। दूसरा लेवल ऊपर नीचे हो सकता है। लेवल नीचे होगा तो उससे तो मैं कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेवल ऊपर से ही आप डरते हो ना कि लेवल ऊपर हो जाएगा तो क्या होगा, तो डरने वाली चीज़ें कहाँ पे हैं? डरने वाली सिर्फ यही चीज़ है ना कि एक तो रेशियो वाला चेंज हो जाएगा और लेवल ऊपर हो जाएगा। तो मैं आपसे ये बोलता हूँ कि आप और तो कुछ चेंज नहीं होगा ना, ऐसा तो नहीं कि जीके में चीज़ें बदल जाएंगी, या फिर अगर अभी highest mountain peak in the world Mount Everest है तो अगर कोई वेंडर चेंज हो जाएगा तो उसके लिए कोई नई पीक हो जाएगी, या फिर अगर हम बात करें पॉलिटी में अगर हम बात करें तो हेड ऑफ कंट्री अगर प्रेसिडेंट होता तो कोई और होने लगेगा, तो ये तो होगा नहीं, पूछेगा वो जीके ही, कोई सब्जेक्ट्स वही आने वाले हैं। सब्जेक्ट हमारा पॉलिटी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, स्टैटिक, तो सब्जेक्ट्स तो वही होंगे घुमा फिरा के, ठीक है, कोई चीज़ चेंज नहीं होने जाना हो जाने वाली है। तो मेन चेंज हो भी क्या सकता है, एट मैक्स लेवल ऊपर हो सकता है। तो मैंने आपको इस लेवल तक ट्रेन कर दिया है, चाहे एसएससी का अगर जो लोग बैच में एनरोल्ड है, नहीं भी एनरोल्ड है, जो पीवाईक्यू सीरीज हम लोग की चल रही है, या फिर सीजीएल के लिए जो डेडिकेटेडली स्टार्ट होगी पीवाईक्यू सीरीज पार्ट फोर अगर हम बात करें, फिर पार्ट थ्री कोई भी हो, ठीक है, आप जब पीसीएस लेवल के सीडीएस जो यूपीएससी कंडक्ट करवाता है, सीएपीएफ, उन लेवल के अगर आप क्वेश्चंस लगा लेते हो तो ऑब्वियसली बात है चाहे कोई भी वेंडर आ जाए नया, क्वेश्चन आराम से टैकल कर लेंगे। बस आपको अपनी प्रिपरेशन उस लेवल पे रखना है, रिवीजन रखना है और कॉन्फिडेंस रखना है। प्रिपरेशन रखना है, रिवीजन रखना है, कॉन्फिडेंस रखना है, कुछ भी नहीं होगा। और फिर अगर हो भी गया तो क्या कर लोगे? पहली बात तो वो चेंज सबके लिए होगा, और जो चीज़ तुम्हारी कंट्रोल में नहीं है उसको सोच के आप सिर्फ अपना टाइम ही वेस्ट करेंगे। और ये मैं बिल्कुल दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर आप इसमें अपना टाइम वेस्ट करेंगे तो बाद में रिग्रेट ज़रूर करेंगे कि भाई फालतू में कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा। अगर मान लो वेंडर चेंज होता भी है कि हो सकता है कि भाई टीसीएस कोई दोनों दे दे, फिर इस ऐसे कोई भरोसा थोड़ी ना दोनों टीसीएस को ही सौंप दे, ठीक है। और मैंने आपको इसीलिए बता दिया कि टीसीएस आ गया तो, तो, तो कुछ चेंज नहीं होना, और कोई नया आ गया तो, तो क्या कर सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा रेशियो है तो ऊपर नीचे कर सकता है, ठीक है। अगर हमें प्रिपरेशन सॉलिड है तो कुछ भी कर ले, वो किसी के भी क्वेश्चन ज़्यादा दे दे, क्योंकि हम सारी चीज़ें अगर चाहे वो बैच में जैसे कि मैं अगर पढ़ा भी रहा हूँ तो वो सारी चीज़ें इक्वल इक्वल उस पर फोकस कर रहा हूँ, या फिर अगर आप खुद से भी पढ़ रहे हैं फिर कहीं से पढ़ रहे हैं तो उस पर आप इक्वल फोकस करके अभी से चलें।
और रही बात लेवल की, तो इस लेवल तक की आप प्रिपरेशन कर लें, अपने एक तरह से कॉन्सेप्ट बिल्डिंग कर लें। स्टैटिक जीके में तो, तो कॉन्सेप्ट बिल्डिंग होता नहीं है, लेकिन पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी इसमें, ठीक है। और मैं एकदम वो लेवल लेके चलता हूँ कि आप भाई पीसीएस लेवल का भी, किसी भी स्टेट पीसीएस का लेवल का भी क्वेश्चन उठा के कर लोगे ना तो वो भी आपसे हो जाएगा। तो कोई भी वेंडर आ जाए उससे आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, बस अपनी प्रिपरेशन को और एक कदम आगे और एक कदम आगे बढ़ाते रहना, रिविजन करते रहना। और इसीलिए, ठीक है, कल आप लोगों का एक ऑल इंडिया जीके क्विज टू है ना, because आपकी प्रिपरेशन को ट्रैक करने के लिए एक, एक तरह से हम बोल सकते हैं कि नई सीरीज़ है आप लोगों के लिए, जहाँ पे आप एक ऑल इंडिया लेवल का टेस्ट दे सकते हैं। पिछली बार ही हम लोग का पिछले हर संडे को ये टेस्ट होगा, फ्री होगा, आपके एग्जाम तक होगा ये, ठीक है, हमेशा ये फ्री रहेगा और ये संडे के दिन ही होगा और ट्वेल्व पी एम पे होगा। सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। और ये सिर्फ दस मिनट के लाइव ले लाइव होगा, जिसके बेसिस पे आपकी मैं विनर्स अनाउंस करूँगा कि भाई ये लोग विनर्स हैं, है ना। बाकी तो आप कभी भी इसको अटैम्प्ट कर सकते हैं, लाइव सेक्शन में जाके परमार अकेडमी एप्लीकेशन पे जाइए और यहाँ पे आपको लाइव टेस्ट मिल जाएगा। तो वहाँ पे जाके आप इसको बारह बजे खुलेगा, बारह दस पे क्लोज हो जाएगा एंड then कुछ थोड़ी देर बाद, आधे एक घंटे बाद फिर से रीओपन हो जाएगा। लेकिन जो विनर्स अनाउंस होंगे, जो पीडीएफ पब्लिश होगा सबके स्कोर का, वो इन दस मिनट के बेसिस पे होगा। ऐसा कुछ टेस्ट नहीं बदल जाएगा और कुछ चीज़ें नहीं बदल जाएंगी, बस ये है कि जो विनर्स अनाउंस होंगे वो उस दस मिनट के बेसिस पे ही होंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि भाई कोई गलत तरीके से मतलब टॉप में आने की कोशिश मत करना, नहीं तो मैं कॉल करूंगा जितने भी टॉपर्स रहेंगे और फिर मैं क्वेश्चन से पूछूंगा, ठीक है, आठ दस, और उसमें ऐसे आपको कुछ सही आंसर्स तो देने ही पड़ेंगे, चार पाँच एटलीस्ट, ठीक है। <laughs> दस क्वेश्चन में तो एटलीस्ट मैं आपसे एक्सेप्ट करूंगा कि पाँच छः क्वेश्चन आप आंसर दे पाएंगे, ऑलराइट। तो ये कुछ गलत तरीके से मत करना। और बाकी आ, तो क्विजेस भी आप अटेम्प्ट करते रहिए, ठीक है, जो PARMAR SSC Telegram पे चल रही हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जैसे ही टू हंड्रेड के कंप्लीट होने वाला है, आपको पता है बाकी सब्जेक्ट्स के भी क्विजेस स्टार्ट हो जाएंगे अलग चैनल पे, ठीक है, सो that यहाँ पे <laughs> भसड़ ना बचे ज़्यादा, है ना। तो क्विजेस भी अटेम्प्ट करते रहिए, बैच में है तो बैच की जितनी भी SSC GK two point में बस आराम से आप रिविजन करिए और जो क्विजेज हैं वो आप लगाते रहिए, खत्म काम है, ठीक है। आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, टेंशन आप मेरे पे छोड़ दो, जीके का टेंशन आप को लेने की ज़रूरत नहीं है। या फिर अगर आप पीवाईक्यू सीरीज़ भी कर रहे हैं तो आप उस पर रेगुलर रहिए और उसको रिवीजन करते रहिए अच्छे से, बाकी ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, है ना, क्योंकि टेंशन लेने से चीज़ें आपके अकॉर्डिंग नहीं होने लगेंगी कि भाई आप टेंशन ले लोगे तो VENDOR CHANGE नहीं होगा या फिर कुछ आप, आप जैसे चाहते हो वैसी सारी चीज़ें हो जाएंगी, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। एंड बाकी जो लोगों ने हिंदी की करंट अफेयर्स जनवरी की मंथली मैगजीन अभी डाउनलोड नहीं करी है तो वो डाउनलोड कर लेंगे, अपलोड हो चुकी है। इंग्लिश की तो पहले हो चुकी है, आप पिन मैसेज पर जाके या फिर टेलीग्राम के फाइल सेक्शन में जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो मंथ अभी हम लोग का फेब्रुअरी भी कंप्लीट होने वाला है, तो फेब्रुअरी की भी आपको जल्दी मिल जाएगी, ऑलराइट। चलिए भाई, तो ये टेस्ट अटेम्प्ट करना है कल, यानी संडे को ट्वेल्व पी एम पे होगा, हर संडे को होता है, और ये हम लोग का कल सेकंड नंबर का होगा, ठीक है। चलिए भाई, thank you सभी को, धन्यवाद।